Hello guys, you are watching serial Siyapaa, जहां पे मिलती है आपको आप ही के फेवरेट शो से जुड़ी जानकारी। बात करते हैं टीवी सीरियल yehrishtakyakehlatahai के आने वाले एपिसोड की। तो एपिसोड की शुरुआत में आप देखेंगे कि Abhira अपना एग्ज़ाम देती है। Armaan यहाँ पर सोचता है कि आखिर Ruhi ने सबको सब कैसे बता दिया। अब वो घर भागता है जल्दबाजी में। Abhira अपना एग्ज़ाम लिखती है। Ruhi स्वर्णा सुरेखा से वीडियो कॉल पर बात कर रही होती है। वो कहती है कि कुछ फैमिली मेम्बर्स मान गए हैं मेरे और Armaan के रिलेशन के लिए, और देखना एक बार दादी से अग्री हो जाए उसके बाद सब मान जाएंगे, लेकिन आपको बी नानू को कन्विंस करना होगा। मनीष यहाँ पर पूछते हैं कि क्या हुआ। Armaan वहाँ आता है और Ruhi का नाम चिल्लाता है। मनीष कहते हैं कि बोलो Ruhi, तुम क्या कहना चाहती हो, वैसे भी तुम्हारा Armaan के साथ कोई फ्यूचर नहीं है, तुम दोनों एक दूसरे के लिए नहीं बने हो। स्वर्णा कहती है यहाँ पर Ruhi ने विद्या जी से बात करी है और विद्या जी मान गई हैं, अब प्लीज़ आप इस रिश्ते के लिए मान जाइए। मनीष यहाँ पर कहते हैं क्या Armaan की रज़ा है इस रिश्ते के लिए, क्या Armaan ने Ruhi से शादी करने के लिए हाँ कह दिया है? Armaan Ruhi Ruhi चिल्लाता है। वो कहता है कि तुम्हें अभी के अभी यहाँ रोकना होगा सबको। Ruhi कहती है कि मैं ऑलरेडी खुद को बहुत रोक चुकी हूँ। उन लोगों का आर्ग्यूमेंट होता है। वो कहता है कि तुम्हें पता है मेरी फैमिली को, मेरी फैमिली में मेरी माँ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आखिर वो कैसे रिएक्ट करेंगी वो मैं तुमसे ज़्यादा जानती हूँ, जानता हूँ। वो कहती है Ruhi कि मैंने माँ को ही सबसे पहले बताया है और उन्होंने ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है। Armaan कहता है I am sorry. वो कहता है कि यहाँ पर Ruhi कहते हैं don't worry, तुम प्लीज़ मुझे सॉरी मत बोलो, मैंने माँ से बात कर ली है, उन्हें हमारे रिश्ते से कोई प्रॉब्लम नहीं है। Armaan कहता है लेकिन तुम्हें मुझसे एक बार पूछना चाहिए था। वो कहती है कि लेकिन तुम्हारे पास मेरे लिए टाइम ही नहीं है। Ruhi कहती है कि मैंने तुम्हें कितनी बार कॉल किया लेकिन तुम ना तो मुझसे मिले ना मुझसे बात करी। तुम्हें पता है कि दादी यहाँ पर भेज रही थी तुम्हें दिल्ली, इसीलिए हमारा जो रिश्ता है उसके लिए मैंने ये रिलेशनशिप का डिसीजन लिया है और तुम्हें मुझे सपोर्ट करना होगा। Armaan कहता है कि Abhira ने मुझे बताया था। Ruhi कहती है कि अच्छा, और वो Abhira के सारे वर्ड्स रिकॉल करती है। Sanjay कहता है कि हमें सबसे पहले चारू की शादी करनी चाहिए, लेकिन चारू शादी करने से मना कर देती है। Sanjay उसे डांटता है। वो कहता है कि तुम बच्चों को नहीं पता सही चीज़ें कैसे करते हैं। चारू कहती है कि मुझे कुछ नहीं करवाना अपने लिए आप लोगों से। वो कहता है कि तुम तो ये सब डिज़र्व करती नहीं हो, लेकिन फिर भी हम तुम्हारी शादी करेंगे। वो कहती है कि मैं ये शादी नहीं करूँगी, वहाँ से चली जाती है। Sanjay कहता है कि बच्चे भूल गए हैं मेरा गुस्सा। दादी कहती हैं कि तुम गुस्से की वजह से चेंज नहीं होते, सबसे पहले तुम अपने आप को चेंज करो। वो पेपर्स दिखाती है और कहती है कि ये देखो, इसका मतलब ये है आज ही इस लड़की को निकलना होगा यहाँ से। वो स्माइल करता है। Armaan यहाँ पर कहता है कि Abhira मेरी शादी फेक थी, लेकिन फिर भी Ruhi मेरे और तुम्हारे बारे में मुझे बताना था। Abhira यहाँ पर बैग पैक करती है। Armaan आता है, वो कहता है कि तुम्हें अभी नहीं जाना चाहिए। वो कहती है कि हमारा रिश्ता ख़त्म, आखिर मैं अब किस हक से यहाँ रहूँगी। वो कहता है कि तुम मेरी वाइफ हो, हम पेपर्स पर शादीशुदा थे। वो कहती है वाओ Armaan, तुमको सबसे ज़्यादा अच्छा अवार्ड मिलना चाहिए, मोस्ट केयरिंग हस्बैंड का अवार्ड। वो कहती है कि तुम हटो यहाँ से। यहाँ पर कहता है Armaan कि मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ। यहाँ पर कहती है कि तुम मुझे छोड़ तो चुके हो। Armaan कहता है कि मुझे तुम्हारे Ruhi के बारे में कुछ बताना है, अपने और Ruhi के बारे में। वो कहती है कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ऑलरेडी पता है। वो कहता है तुम्हें सच नहीं पता, Ruhi और मैं। तभी उन लोगों को नीचे बुलाया जाता है। दादी यहाँ पर पेपर्स को प्लेट में सजाती है गुलाब की पंखुड़ियों के साथ। Armaan पेपर्स चेक करता है मैरिज कैंसिलेशन की। Sanjay कहते हैं कि अब से तुम दोनों हस्बैंड वाइफ नहीं हो और हर कोई शौक हो जाता है। Sanjay Abhira से कहते हैं तुम अपना बैग पैक करो, निकलो यहाँ से। Abhira कहती है कि आपसे ज़्यादा एक्साइटेड तो मैं हूँ इस घर से निकलने के लिए, क्योंकि मैं यहाँ ऐसे माहौल में रहना ही नहीं चाहती और वैसे भी मैंने पैकिंग कर ली और मैं जा रही हूँ। Armaan कहता है तुम नहीं जाओगी। वो कहती है कि मैं तुम्हारी बीवी नहीं हूँ। माधव कहता है कि प्लीज़ मत जाओ, मैं तुमसे प्रॉमिस करता हूँ कि सुबह तुम्हें छोड़ाऊँगा। Abhira कहती है ठीक है, और दादी उसे टॉन करती है। दादी कहती है कि Armaan Abhira का मंगलसूत्र हटाओ। Abhira कहती है कि मैं अपने आप हटा सकती हूँ। दादी कहती है कि तुम्हारे बीच में अब कोई रिलेशनशिप नहीं है अब से, इसीलिए अब Armaan तुम्हें अपनी ज़िंदगी से निकाल कर बाहर फेंकेगा। Armaan यहाँ पर मंगलसूत्र रिमूव करने की कोशिश करता है और उसे बुरा लगता है। दादी कहती है अगर तुम नहीं हटा सकते तो मैं हटा देती हूँ। Armaan कहता है मैं कोशिश कर रहा हूँ लेकिन निकल नहीं रहा। दादी कहती हैं कि क्या ये तुम्हारा प्लान था? Armaan तभी उसे तोड़ता है और वो बिखर जाता है। Abhira यहाँ पर बहुत उदास है और वो अपना हाथ पकड़ती है अपने हाथों में। तभी वो अपना सिंदूर भी पोंछने के लिए कहती है और यहाँ पर हमेशा तुमको चाहा सॉन्ग प्ले होता है। Armaan ये करता है। Abhira अपने रूम में जाती है और रिकॉल करती है जो कुछ हुआ। तभी वो जग लेती है और पानी अपने सर पर डालती है और रोती है। वो रिमूव करती है बैंगल्स और कहती है कि Armaan मैं ये फेक मैरिज अब और नहीं रह सकती, आखिर ये रियल शादी कैसे हो सकती है? और Armaan उसके लिए वरिड है। यही सब दिखाया जाएगा शो के अपकमिंग ट्रैक में। अब देखना होगा काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग कि क्या Armaan को Abhira के लिए ज़रा सी भी केयर परवाह फिक्र नहीं है, या वो Ruhi के आने से Abhira को एकदम भूल जाएगा। क्या लगता है कमेंट कीजिए। साथ ही वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।